कटनी के इनकेजे थाना शेतर के गिराम केवलारी में तेज रफ्तार इनोवक कार ने देर राद को दो गिरामिलों को जोरदा टक्कर मार दी जिनने 108 एमुलेस की मदस तेस्थानी लोगों दुआरा जीलस पता लाया गया जहां मौके पर मौझूद प्रत्याक्ष दर्शी के नुसार इनोवक कार तेज रफ्तार में थी जो रोड के किनारे निस्तार कर रहे यूवक को जोरदा टक्कर मारते हुवे खेद में जाकर पलड़ गई जानकारी के मुताबिक एक यूवक की हाथ पेर में गंभी चोट आई है और एक ग्रामिल यूवक नरेश कुमार कोल की म मौत होना बताया गया है एनकेजे थाना पुलिस ने मर्ग कायम कर मामले को जाज में लिया है घर में था मुझे घर में पता चला कि रभी के दुकान पास मिन्टू हनुबार उर्फ मिन्टू सलहिया तरब से गाड़ी ले करके आया और रभी के दुकान के पास रोड के पटरी में उतार किते हुए और वो मोतिलाल का दमान रहा उसको ठोगण मारा उसका पैर चूटा और फिर उसके आगे नरेश पात रूम कर रहा था दूर के किनारे उसको भी जम के ठुकड़ मारा जिसमें से नरेश गाड़ी का नंबर बदा सकता हूं नाम नहीं जानता है नंबर एमपी बीस एमवी जीरो आट सोसी पैला स्कूल परवारिक चाचा हुए उसका प्रतक का यह लगभग साड़े अर्चा हुए जानकारी यह लगे कि एक कार से अक्षिडियन्ट हो गया है इसमें से की एक घायल हो गया गया हम लोगों ने वहां उपस्तित हुए और कार जाकर के प्लट गई इसके बाद हम लोगों ने कटनी से प्रविन कुमार पारश्र की रिपोर्ट